दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप ट्रेन ticket बुक कर लेते हैं और वो ट्रेन अगर कैंसिल हो जाती है तो उसके बाद आपको क्या करना होगा और उसका पैसा जो आप ट्रेन ticket बुक किए थे उसका पैसा कब आएगा और कितने दिनों में आएगा और पैसा कितना कटेगा कितना नहीं कटेगा, पूरी डिटेल इस video में आपको बताऊंगा। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप किसी ट्रेन से यात्रा करने वाले हैं और उस ट्रेन में आपने कंफर्म ticket या वेटिंग लिस्ट कोई भी ticket बुक किया है तो और फ्रेंड अगर मान लीजिए आप जिस ट्रेन से जाने वाले हैं वो train cancel हो जाती है, मतलब उस दिन यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे ट्रेन कैंसिल, यहाँ पे 19 20 21 कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखा देगा कि ट्रेन कैंसिल हो चुकी है। तो आपको क्या करना होगा, मतलब जो आपका पैसा है वो कब मिलेगा, पूरी डिटेल तो यहाँ पे पूरी डिटेल बताऊंगा। तो फ्रेंड अगर मान लीजिए यहाँ पे train cancel हो जाती है तो train कैंसिल होने के बाद फ्रेंड आपका जितना पैसा रहेगा वो पैसा आ जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। जिस भी अकाउंट से आपके पैसे कटे होंगे उसी अकाउंट में पैसे फिर से वापस चले आएंगे। तो फ्रेंड अब बात आती है कि कितना पैसा आएगा, उसमें से कुछ कटेगा या नहीं कटेगा। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि मैंने एक ticket बुक किया था, छः सौ दो रुपये उसमें लगे थे। छः सौ दो रुपये में हमारे पास फिर से रिफंड पैसा आया पाँच सौ नब्बे रुपये। तो पाँच सौ नब्बे रुपये जो उसकी फीस होती है, जैसे यहाँ पे जो ticket होता है जितने का, तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई भी ticket दो सौ अस्सी रुपये की है तो दो सौ अस्सी रुपये आपके वापस आपके अकाउंट में आ जाएंगे। लेकिन फ्रेंड जब आप ticket बुक करते हैं तो वहाँ पे कन्वीनियंस फीस लगती है, ग्यारह रुपये, ग्यारह बारह रुपये के करीब में लगती है। वो फीस आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगा, उतना वो चार्ज मतलब उतना वो पैसा कट जाता है। तो हमारा पैसा लगा था छः ticket का था पाँच सौ नब्बे रुपये और ग्यारह ग्यारह रुपये अस्सी पैसे के लगभग वो कन्वीनियंस फीस था। तो हमें वापस आया केवल पाँच सौ नब्बे रुपये, कन्वीनियंस फीस नहीं आता है। उसके बाद फ्रेंड अब बात करते हैं कि वो पैसा कितने दिनों में आएगा। तो फ्रेंड वो पैसा आपका आता है कम से कम तीन से चार दिन के बीच में। तो फ्रेंड हमने ticket बुक किया था पंद्रह जनवरी को, लेकिन फ्रेंड वो कैंसिल हो चुकी। तो कैंसिल होने के बाद फ्रेंड वो पैसा हमारे अकाउंट में आया अट्ठारह तारीख को। अट्ठारह तारीख को रात में आया था पैसा पाँच सौ नब्बे रुपये। तो मतलब पंद्रह तीन अट्ठारह, तीन से चार दिन के बीच में आपका पैसा आ जाएगा। तो फ्रेंड आशा करता हूं कि आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे कि अगर आप कोई भी ट्रेन ticket बुक किए हैं और ट्रेन अगर कैंसिल हो जाती है तो आपको कितने पैसे मिलेंगे। आप ध्यान दीजिएगा कि आपके सारे पैसे मिलेंगे लेकिन कन्वीनियंस फीस नहीं मिलेगा और वो पैसा आपको तीन से चार दिन में मिलेगा, तुरंत नहीं मिलता है।
तो फ्रेंड आशा करता हूं कि ये video आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।